pcs current news में इस वक्त की खबर है, खबरों में GSAT-24। हाल ही में New Space India Limited यानी NSIL के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी ISRO द्वारा निर्मित उपग्रह GSAT-24 को French Guiana के Kourou से सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है। GSAT-24 एक 24 KU band आधारित संचार उपग्रह है जिसे फ्रांसीसी कंपनी Arianespace के Ariane 5 rocket द्वारा भूस्थिर कक्षा में स्थापित किया गया। इस उपग्रह का वजन 4180 किलोग्राम है। ये उपग्रह Direct-to-Home यानी DTH अनुप्रयोग की जरूरतों को पूरा करने के लिए अखिल भारतीय कवरेज के साथ प्रक्षेपित किया गया है। यह एक मांग संचालित संचार उपग्रह मिशन है जिसे DTH सेवा प्रदाता Tata Play बोर्ड को पट्टे पर दिया गया है। मांग संचालित मोड का मतलब है कि जब उपग्रह लॉन्च किया जाता है तो पहले से पता होता है कि अंतिम ग्राहक कौन होगा और उपग्रह का उपयोग किस क्षेत्र में होगा। NSIL यानी New Space India Limited की बात करें तो इसे 6 मार्च 2019 को अंतरिक्ष विभाग और कंपनी अधिनियम 2013 के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत स्थापित किया गया था। ये भारत सरकार का एक सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है। साथ ही यह ISRO की वाणिज्यिक शाखा है। इसका मुख्य उद्देश्य भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रमों में उद्योग की भागीदारी को बढ़ाना है।
डियर Viewers, हमारे Drishti PCS चैनल पर देखना न भूलें हर मंडे से सैटरडे दोपहर 12 बजे विभिन्न पीसीएस एग्जाम्स के लिए current affairs based MCQ programme daily PCS GK.